दोस्तों मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं ड्रेविविट विकास कैसे हैं आप लोग आपने अभी तक यूटुब पर बहुत सारी वीडियो देख ली होगी किया सोनिट के बारे में पर मैं आपको इस वीडियो में Kia Sonnet के वो 5 फीचर की जानकारी दूँगा जो आपको अभी तक किसी ने नहीं दी है वैसे अगर आप Kia Sonnet का फुल रिव्यू वीडियो देखना चाते हैं तो उपर आई बटन पर क्लिक कर देख सकते हैं या फिर लास्ट तक वीडियो देखती रहिए मैं आपको लास्ट में Kia Sonnet के रिव्यू का लिंक दे दूँगा तो चरिए वक्त बरबाद नहीं करते हैं और शुरू करते हैं अपना ये वीडियो सबसे पहले Kia Sonnet के फर्स्ट फीचर यानि इंजन के बारे में Kia Sonnet आपको तीन इंजन आप्शन ही मिलेगा पहला 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन विद 83 PS पावर एंड 114 न्यूटन मीटर टॉर्क के साथ इसमें आपको 5 स्पीड का गेर बॉक्स भी मिलेगा दूसरा आपको आप्शन मिलेगा 1.0 लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन जिसकी पावर होगी 120 PS और 171 न्यूटन मीटर का टॉर्क होगा इसमें आपको 6 स्पीड का गेर बॉक्स मिलेगा इसमें आपको मैनूल और आटोमेटिक दोनों में ही आप्शन मिलेगा तीसरा जो इंजन आप्शन है इसमें आपको मिलेगा 1.5 लीटर का डीजल इंजन इसमें आपको पावर मिलेगी 100 PS की और 200 न्यूटन मीटर का टॉर्क होगा इसमें भी आपको 6 स्पीड का गेर बॉक्स मैनूल और आटोमेटिक दोनों ही आप्शन मिलेगे अब बात करते हैं सेकेंड फीचर और सबसे इंपोर्टन सेफटी फीचर के बारे में इसमें आपको मिलेगा अप्टू 6 एरबैक्स जो आजकल की ड्राइविंग कंडिशन में सबसे जरूरी फीचर माना जाता है और किया ने अपने सोनट में इसको बहुत ध्यान रखा है साथ में आपको इसमें मिलेगा 360 डिग्री कैमरा जो इस सेग्मेंट में पहला होगा अपने राइवल ब्रीजा, नेक्सॉन, वेन्यू या इको स्पोर्ट ये इन सब को फीछे छोड़ता नजार आ रहा है इस खास फीचर यानि की 360 डिग्री कैमरा की वज़े से अब बात करते हैं थर्ड फीचर जो हम सब को सबसे ज़्यादा आकारशित करता है और वो है इसका इंपोटेन्मेंट सिस्टम इसमें आपको मिलेगा 10.25 इंच का टच स्क्रीन इंपोटेन्मेंट सिस्टम जिसमें आपको इसमें Bluetooth, Aux, Radio, Maps जैसे फीचर मिल जाएंगे और अब मैं जो आपको बताने वाला हूँ ये अपने कटेगरी में सबसे इंपोटेन्ट है जी हाँ इसमें मिलेगा आपको Bose का साउंड सिस्टम जी बिल्कुल सही सुना आपने इसमें आपको मिलेगा Bose का साउंड सिस्टम है ना कमाल की बात तो अब आपकी लॉंग जर्ली और भी मधूर हो जाएगी या ये कहें संगीत में हो जाएगी चली आप बात कर लेते हैं फोर्थ फीचर की जो आजकल बहुत ज़रूरी है इसमें आपको मिलेगा एक Air Purifier पी जैसा कि आपने Hyundai Venue में देखा है और कुछ-कुछ वैसा ही Air Purifier आपको Kia Sonnet में भी मिल जाएगा अब आखिर में लास्ट फीचर यानि फिफ्ट फीचर थी वैसे अगर आप उन लोगों में हैं जो मुबाइल फोन का बहुत जादा यूज करते हैं और हमेशा पावर बैंक को लेकर चलते हैं तो आपको Kia Sonnet में पावर बैंक कैरी नहीं करना पड़ेगा इसमें आपको मिलेगा wireless charging system बस आपका फोन इस technology का होना चाहिए अब जब ये launch होगी तो मैं आपको इसके real review लेकर आऊंगा तो फिर सोच क्या रहे हैं चैनल को subscribe कर लीजिए और अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो like और share ज़रूर करिएगा बाकी अगर आपको कोई सवाल हो तो जरूर कमेंट में लिखेगा मैं उसका जवाब जरूर दूँगा तब तक के लिए घर पे रहे हैं सेफ रहे हैं